Hello everyone, welcome to Okul, India के सबसे affordable learning platform है, आप सबी लोगं का एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है आईए अपने Certificate Physical and Human Geography, G.C. Lyon के कोर्स को आगे बढ़ाएंगे Chapter 9 में हम लोग है, पिछले lecture में हम लोगों ने इस chapter को start किया है जो की lakes के उपर है, यानि की तालाब के उपर है, Part 2 को लेकर आज हम इस chapter के बात करेंगे इस topic का, lakes को लेकर, अभी तक हमने काफिटारे सारे types के lakes के बारे में जो है वो discussion कर लिया है ठीक है, कि जैसे glaciation से lakes कैसे बनते हैं, हमारे erosion अगर activities होती है तो उससे lakes कैसे बनते हैं इस तरह की बहुत सारी चीज़ा हम लोगों ने डिसकस की है, आज एक दो पार्ट हमें और बात करनी है कि lakes जो है वो deposition से कैसे बनेंगे, और बाकी human activities से और biological activities से भी कैसे lakes बनते हैं और बाकी human का और lakes का एक relation क्या हो सकता है, या किस तरीके से हम कहें कि lakes हमारे लिए significant है वो हम बात जो है आज के lecture में करेंगे, तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक बार फिर से request करना चाहूँगा कि जो लोग इस course को इस video series को follow कर रहे है जिनको यह पसंद आ रही है प्लीज जादा से जादा वीडियोस को like करें, जादा से जादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, colleagues के साथ ताकि हमारे इन courses का जो फायदा है वो सभी लोगों को मिल सके और बाकी जो लोग चैनल पर नए है उनसे भी मैं request करूँगा अगर आप लोग को concept पसंद आ रहा है, अगर आप लोग को content पसंद आ रहा है तो आप लोग भी चैनल को ज़रूर subscribe कर ले है और bell icon प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि हमारी तरफ से जब भी कोई video post हो तो सबसे bell icon notification आपको मिल जाए, ठीक है, चलिए तरफ सार्ट करते है आज का lecture चलते है अपनी book की तरफ, देखिए, आज हम बात करने वाले है lakes formed by deposition से, ठीक है, deposition कैसे होगा, कि rivers अपने साथ जो sediment पकर लेके आएगी, उसको वो deposit करेगी कहीं पर, मतलब इंदी of course इंदी lower course है ना, तो वहाँ पर कुछ इस तरीके के lakes वगरा बनते है देखते हैं पहले क्या है, सबसे पहला है, lakes due to river deposits यानि कि जो river deposits कर रही है, उसके थूँ और river में shorten its course during a flood by cutting across its meandering loops leaving behind a horse shoe shaped channel as an oxbow lake, ठीक है और इस तरीके के lake कहाँ पर पाई जाते हैं, जो हमारा lower Mississippi river है USA में, उसके flood plains में, and in the Rio Grande in Mexico यहाँ पर क्या लिखा गया है, अगर इस line को आप पढ़ना चाहें या आप इस line को अगर समझ गया है, अगर अच्छी बात है generally course पर पानी इस तरीके से बहेगा, minder करते हुए लेकिन जिस समय flood आएगा, तो यह पूरा का पूरा जो पानी है वो इस तरीके से ऐसे बहने लग जाएगा, और यहाँ से जो यह region है यह cut हो जाता है, ठीक, और यहाँ पर यह जो lake बन जाएगा this is your oxbow lake, ठीक, यह जो तरीके का lake बनेगा this will be an oxbow lake, oxbow lake क्यों बलते है इसको जो ox होता है, उसके bow, मतलब जो उसका sing होता है उसकी तरह इसका shape होता है, इसलिए इसका नाम दिया गिया है oxbow lake, ठीक है, हम लोगोंने river course में इसको बहुत अच्छी से detail में पड़ा है, तो यहाँ पर जो दिया गया, उसका बंतल यह है मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया, चलिए आगे देखते है lakes due to marine deposits, यह तो river deposits की बात थी, अब कुछ marine deposits से भी lake बनता है, देखे कैसे, the action of winds and waves may isolate lagoons along coast by building spits or bars, ठीक है, कि जो lagoons बनते हैं, उन lagoons को जो है कि winds और waves क्या कर सकते हैं, isolate कर सकते हैं, कैसे, बना सकते हैं, spits और bars, ठीक है, spits और bars क्या होता है, यह हम लोगों को पता है, ठीक है, यह हम लोगोंने पहले अपने physical जोगर कोर्स में देखा है, तो I hope कि आप लोग अगर वहाँ से कोर्स को follow करते हैं, तो आपको इस चीज़ अब पता होंगी कि spits और bars क्या होता है, as these lagoons of shallow water are enclosed only via narrow split of land, comprising mud, sand and shingle, shingle क्या होता है, छोटे pebbles, ठीक है, they may drain away at low tide, यह क्या होगा कि यह shallow होते हैं, तो इसलिए ऐसा हो सकता है कि जब low tide हो, तो यह उस समय drain away हो जाए, यानि कि जो इनका reason है वो खतम हो जाए, ठीक है, they are commonly found off the deltas of large rivers, such as the Nile and the Ganges, जो बड़ी नदिया है, उनका यहाँ पर delta formation होता है, वहाँ पर इस तरह की चीज़े देखी जाती है, जैसे कि Nile नदिया है, या फिर जो गंगा है हमारी वो, ठीक है, in east Germany and Poland, lagoons are called haps, east Germany में और Poland में इस तरह कि जो lagoons होते हैं, उनको haps पूला जाता है, ठीक, strong onshore winds are capable of pushing coastal sand dunes, landwards and these may enclose marshy lagoons, तो क्या होगा, कि जो wind है, ठीक है, या जो wind है, जो waves है, वो थोड़ा से क्या करेगी, जो sand dunes है, जानी कि जो वहाँ पर, रेत का एक तरह किसाब कहाएंगे, कि धेर है, coastal area में, ठीक है, तर्ट में, उसको landward push करेगी, और उससे क्या होगा, कि थोड़ा सा वहाँ पर पानी आ जाएगा, ठीक है, तो वहाँ पर एक मार्शी landslides, iskrees and avalanche, ठीक, landslide मतलब भूस खलन, iskrees मतलब जो इस तरीके के landslides से जो छोटे-वोटे पत्थर नीचा के कंकर वगरा होता है, उनकी तरफ से, और avalanches मतलब होता है, हिमिस्खलन, ठीक है, जो बड़े-बड़े जो फ्लो है, उसमें एक barrier बंद के तरह काम करते है, एक बाधा रुकावर्ट बनते है, इसलिए इनको बूल जाता है barrier links, ठीक, landslides or skrees may block valleys so that rivers are damped, यानि कि किसी नदी में, जैसे यहाँ पर नीचे लेकर diagram दिखाया गया है, कि यह कोई hill slope है, यहाँ से stream बह रही है, ठीक, इसको उनको सा color कर लेते हैं, ताकि हम यह दिख जाए, यह hill slope के पर बाली जाए से करके नदी बह रही है, ठीक, अब यहाँ पर क्या है, कि avalanche है, या जो भी हुआ है, ठीक, avalanche है, या land slide हुआ है, उसकी वैसे यहाँ पर यह इस तरीके से पत्थर वगरा जो है, खटा हो गए, अब उपर से जो यह नदी आ रही है, तो इसको क्या होगा, कि यहाँ पर इसको पानी आगए, यह जा नहीं कि जाएगा, ठीक है, तो इसके बाद फिर यह पानी यहाँ से, इसको उपर से फ्लो करने लग जाएगा, तो इस तरीके का लेक आप समझ सकते हैं, इस अ very very temporary lake, ठीक है, यह temporary lake है, यही चीज़ जो है, मैं आपको बताईए, यह उपर लिखी गई है, सुछा उसर heat कर लेते हैं, क्या दिया गया है, such lakes are short-lived, वही मैं बता रहूँ short-lived बता temporary हो गए, because the loose fragments that pile across the valleys will soon give way under the pressure of water, वही बात है कि उपर से जैसे पानी इसमें इखटा होते जाएगा, तो उसका pressure बढ़ेगा, और pressure बढ़ेगा, तो यह जो यहाँ पर इस तरीके का obstacles वगरा है, ठीक है, स्क्रीज लैंड स्लाइड डेवलांचे से जो भी obstacles आए है, इनके ओपर ज़्यादा pressure पढ़ेगा, और यह वैसी भी loosely stream थी, वो अपने अप हलके हलके बैरे थी, तो इससे नीचे के जो एरिया थे, low lying areas, वहाँ पर कोई भी नुकसान नहीं था, अब जब यहाँ पर इस तरह के dam बन गया, इस तरह के lake बन गया, तो क्या होगा कि एकदम से, जैसे ही सारा का सारा, यहां से यह मलवा हटेगा, ठीक है, तो यह एकदम से पानी नीचे जाएगा, और एकदम से पानी नीचे जाएगा, तो वहाँ पर क्या जाएगी, बाड़ा जाएगी, ठीक है, और इस तरह की deposits के हमने बात करी, marine deposits हो सकते हैं, they can be river deposits, और they can be from the landslide screens or the avalanches, ठीक है, इसके बाद हम बात कर लेते हैं, lakes formed by human and biological activities, ठीक है, man-made lakes, man-made lakes आप सभी लोगं को पता है, artificial lakes बनाए जाते हैं, ठीक है, तो besides the natural lakes, man has now created artificial lakes by erecting a concrete dam across a river valley so that the river water can be kept back to form reservoirs, ठीक है, इसका use जो है, वो generally हम लोग देखते हैं कि hydroelectric power plant में इसका use होता है, ठीक है, वाकि recreational purposes के भी इसका use हो सकता है, तो मतलब यह एक तरीके का, पूरा का पूरा इस तरीके का जो concrete structure बनाके, बड़ा सा concrete dam बनाके, वहाँ पर पानी खटा किया जाता है, that is becomes your reservoir, जैसी यहाँ पर यह diagram में दिखाया भी गया है, ठीक है ना, कि इस तरीके का यहाँ पर कोई river है, और यहाँ पर इस तरीका dam बना दिया गया है, और इससे क्या है कि यह जो नदी आ ली थी, यहाँ पर पूरा का पूरा यह reservoir बन जाएगा ऐसे करें ठीक है, इसके बाद अगला देख लीजिए, जैसे इसमें कुछ example भी दिये गया है, कि among such man-made lakes, the most imposing is lake mead above the hover dam on the Colorado river of USA, ठीक है, इसके बाद animals द्वारा lake बनाने की जो process है, यह काफी ज़्यादे interesting है, ठीक है, एक animal का नाम यहाँ पर दिया गया है, that is your beavers, ठीक है, beaver generally तो जो है, अगर हम इसकी बात करें, तो यह rodent है, rodent क्या होता है, जो कुदरने वाले होता है, यानि की जैसे की चुहा, ठीक है, लेकिन यह थोड़ा सा बड़ा है, ठीक है, अगर आप इसको जा कि इंटरनेट पर मोटा होता है, यह उसको भी अपने दाच से पूरा का पूरा गिरानी की शमता रखता है, यह उसको बहुत ही आराम से, बहुत ही patience के साथ उसको थोड़ा-थोड़ा कुदरता रहता है, और कुदरने के बाद उसको यह आदे से जादा काट देता है पेड़ को, ठीक है, उसके बाद फिर क्या होगा, कि पेड़ जो है, जब विंड आएगी, जब तेज हवा चलेगी, तो पेड़ अपना गिर जाएगा, जैसे मानी जी यह पेड़ है, तो यह क्या करेगा, कि इस पे इस तरीके का, होने को रोडDEN फैमली का है, लेकिर बड़ बढ़ा होता है, ठीक है, अब यह क्या करते है, उसके बाद जो यह पेड़ गिरते हैं, उन पेड़ को यह चोटे मुलड़े पेड़ के जो तनमे बगर हैं, उनको उठाके ले जाते हैं, ठीक है, यह उसमें, फिर क का जैसे काम करते हैं वैसे किया जाता है लॉक्स फसाते हैं लखडी के तो यह काफी मतलब बिलकुल एक बढ़िया करके जो आप डैम होता है ठीक है जितने भी यह capacity में डैम बना सकते हैं उतना यह बिलकुल बढ़िया डैम बनाते है ठीक है तो आप जाके एक बार इसको सर्च करजेगा आपको यह डैम किस तरगी से बनाते हैं वही चीज़ वहाँ पर दिखाई देगी तो दे लिव इन communities and construct dams across the rivers with timber ठीक है लखडी से ही मैंने बताए किस तरगी से लखडी वक्राई लेके आते हैं यह पूरा का पूरा पेल काट सकते हैं communities में रहते हैं और इनकी जो पूरी की पूरी family होती है ठीक है वो सभी जो है इस काम में हिस्सा लेते हैं सभी इस काम में participate करते हैं और dam making और इस तरगी के जो beaver dams होते हैं they are quite permanent and are found in North America example the beaver lake in yellowstone national park of USA yellowstone national park की बात हम लोगों ने एक दिन और भी की थी जहां पर हम लोग बात कर रहे थे about the geezer है ना जहां पर हम लोगों ने old faithful की बात की थी old faithful geezer की है ना तो वहीं पर यहां जो है एक इस तरह का beaver lake भी देखने को मिलता है ठीक इसके बाद यहां पर कुछ other type of lakes की बात की गई है इस इंक्लूड और ना मेंटल लेक्स इस्पेशली मेड टू अट्रेक्ट टूरिस्ट एक्जामपल लेक गार्डन के लिए क्वाला लंपुर ताइपिंग लेक्स ठीक है मतलब यह बेसिक इस तरह के लेक्स हैं जो बनाएजाते हैं ठीक है जो सुंदर बनाएजाते हैं ताकि वो परियर्टकों को लुगा सके हैं ठीक है पारियर्टन के लिए ट्यूरिज्म के लिए बनाए जाते हैं मैस माइनिंग क्विटी के? tin mining in west malaysia have created numerous lakes ठीक है mining activity से भी lake बनते हैं उसके बाद inland fish culture has necessitated the creation of many fishing lakes काफी सारे lakes वगरा जो है वो fish culture यानि की मचली पालन के लिए जिसको बोला जाता है मत से पालन के लिए उसके लिए भी lakes जो है वो बनाई जाते हैं ठीक ये तो सारे सारे lakes की formation वगरे के बारे में बात होई जिस topic को हमने कल स्टार्ट किया था वो आज यहां पर complete हो गया है इसके बाद इसमें दिया गया है lakes and men ठीक है मतलब की lakes जो है वो हमारे लिए humanity के लिए मानव के लिए किस तरीके से significant है ठीक है चले देखते हैं इसको a careful examination of the lakes of the world will reveal their immense human significance in countries where they are found in abundance जैसे कि Finland है Canada, USA, Sweden and the East African states जहां पर बहुत जादा lakes पाई जाते हैं together with other inland waterways have played a dominant role in the human, economic, social and cultural life of the people ठीक है यानि कि लोगों की जो आर्थिक जिंदगी है जो उनकी समाजिक जिंदगी है उसमें ये जो है अपना role play करते है ये बात हमने पहले भी समझी है कि पानी का होना बहुत जादा जरूरी है क्योंकि पानी अगर होगा किसी भी रीजन में तो उसके आसपास फिर आपको agriculture देखने को मिलेगा उसके आसपास आपको human settlements देखने को तो इसके बात हम यहाँ पर start कर लेते हैं कि करके जो भी यहाँ पर features दिये गए है major uses of lakes दिये गए है सबसे पहला है means of communication लार्ज lakes जैसे कि the great lakes of North America provide a cheap and convenient form of transport इसको transport ले यूज किया जाता है for heavy and bulky goods जैसे कि coal यानि कि कोईला है iron है machinery, grains and timber यह सब का transportation इसके थूँ किया जाता है the great lakes St. Lawrence waterways penetrates more than 1700 miles into the interior ठीक है काफी लंबा है यह they are thus used as the chief arteries of commerce तो मैतलब इनको commerce के लिए यानि कि हम कह सकते है वालिज जे के लिए जो है commercial चीजे है ठीक है यानि कि private नहीं है commercial यानि कि industrial चीजों के लिए इसका जो है transportation इसके थूँ किया जाता है it is estimated that the annual tonnage passing through the salt St. Mary Canal or the Sioux Canal between Lake Huron and Lake Superior is greater than the combined annual tonnage of the Suez and the Panama Canals ठीक है Suez और Panama Canals इसका comparison इसलिए किया गया है क्योंकि they are very one of the most important sea routes ठीक है या हम कहेंगे कि most important trade routes हैं ये जिनके थूप पूरे के पूरे वर्ल्ड में जो है ट्रेट किया जाता है पनामा किनार आप लोगों को पता होगा जहां पर Atlantic और Pacific Ocean है बीच में जो Central America का region है पनामा जहाँ पर country है उसके बीच में इस तरीके कनार बनाई गई है और स्वेस कनार अगर आप लोग जाके देखींगे तो आपको ऊपर दिखाई देगी जो हमारा अफरीका का पार्ट और जो एशिया का पार्ट है उसकी बीच में जापर इन लेक्स की जो significance दिखाई गई है कि यह communication में या transportation में कितना ज़्यादा यूज होते है कि इनकी जो tannage capacity है tannage capacity का मतलब होता है कि कितना इनके थू जो है सामान ट्रेवल कर रहा है ठीक तो annual tannage जो है इस तरीके की जो कैनाल जो करें आपर दी गई है उनकी स्वेस कैनार और पैनामा कैनाल से भी ज़्यादा है ठीक इसके बाद economic और industrial development की बात कर लेते है अरली settlements and town sites were very much influenced by the presence of lakes ठीक ह are an even more decisive factor when they are drained by large river with outlets to the sea ठीक है और lakes जो है वो और भी जादा important हो जाते है जब वो बड़ी नदियों के द्वारा drain के जा रहे है ठीक है जिनका outlet कहां है C पे the great lakes St. Lawrence waterways were responsible for the development of the interior wheat farms and lakeside industries ठीक है वही मैं बतारों की जहाँ पर पानी बगरा होगा वहाँ पर क्या है कि इस तरीकी की wheat farms बगरा बने है lakeside industries बगरा बनी है then raw materials minerals and fuels were economically handled and assembled in the homes यह homes आपका जो home घर है वारा home नहीं है इसका मतलब क्या है यह homes district है that is Lake Huron Ontario Michigan Erie and Superior पूरे के पूरी US की बाद यहाँ पर की गई है which has since become one of the greatest industrial districts of the world ठीक है यह बहुत जादा industrial district बन चुके है similarly lakes Poyang, Tungting and other lakes of the Central Yangtze Basin have greatly assisted in the commercial and industrial development of Wuhan that is Wu Chang, Hanging and Hanko ठीक है Wuhan को तो सभी लोग अब जानते ही है ठीक है तो यहाँ पर इस तरीके lakes का use होता है इसके बाद water storage water storage कैसे देखिए lakes of either natural or artificial origin are vital sources of domestic water supply to surrounding towns and industrial cities ठीक है इस तरीके के जो artificial lakes है natural lakes है इनके तुरू घरों में जो है पानी की supply होती है ठीक है water supply जो है domestic supply towns में surrounding जो आसपास के towns है जो industrial cities है वहाँ पर जैसे की लेक बिटेन जो है थर्लमेर supplies water to Manchester, lodge कैटरीन to Glasgow, lake वाइनवी to Liverpool, वी ओखला reservoir supplies to Delhi and वेतरना विहार and Tulsi Lake supply to Bombay ठीक है इस तरीके के जो है आसपास के शहरों में इस तरीके का पानी का जो है वितरन या distribution जो होता है इसके बाद hydroelectric power generation के लिए भी lakes का use होता है यह तो obvious सी बात है आप लोगों को पता भी होगा in the mountainous districts lakes और manmol reservoirs are used to furnish a good head of water to generate hydroelectric power head of water का मतलब होता है कि पानी की height इखटा करनी है क्यों कि hydroelectric power को कैसे generate के जाता है उसमें turbine चलाएं नहीं पड़ती है और turbine की जो blades है उसके उपर आपको काफी height से जो है पानी flow कराना पड़ता है क्योंकि उसमें एक तरीके साम अगर ठोड़ा बहुत अगर किसी को science का engineering का idea है तो वहाँ पर उन लोगों को यह चीज़र पता होंगी कि there is kind of energy, mechanical energy होती है जिसमें potential energy और kinetic energy होती है ठीक है तो potential energy का energy वो होती है जो height के कारण होती है और kinetic energy वो होती है जो motion के कारण होती है ठीक तो यहाँ पर basically क्या होता है hydroelectric power का जो concept है वो यह है कि potential energy of the water is converted into the kinetic energy of the turbine blades ठीक तो इसलिए यह head की जरुआज जो है पड़ती है यानि कि जादा height तक अपानी चाहिए उसको अगर हम turbine के उपर डालेंगे तो क्या होगा potential energy will be converted into mechanical energy और जितना जादा head होगा उतनी जादा potential energy होगी और जितनी जादा potential energy होगी उतनी जादा ही वो kinetic energy में convert होगी क्योंकि हमें पता है कि energy is neither created nor destroyed it can only be transformed from one form to the other तो potential का conversion यहाँ पर होगा kinetic में जितनी जादा potential energy होगी उतनी जादा kinetic energy होगी और जितनी जादा potential energy होगी वो कहां से आईगी जितना जादा head होगा तो इसलिए यहाँ पर बोला गया है कि good head of water ठीक natural lakes जो है वो prefer किये जाते है to artificial reservoirs because the volume of water that flows from them varies very little throughout the air ठीक है natural lakes जो है उनको जादा वरियता दी जाती है या उनको जादा prefer किया जाता है क्यों कि उनमें से लगभग लगभग क्या होता है कि सालाना तोर पर यानि कि साल भर अगर हम बात करें तो लगभग उसमें से बराबर पानी जो हो आता है variation जो है वो बहुत कम है जैसे कि यहाँ पर example इसा नहीं होगी कभी अगर electricity बन रही है कभी पानी नहीं है तो फिल्टरबाइन नहीं चल पाएगी तो फिल्टरबाइन नहीं बनेगी तो यह चीज नहीं होगी रेगुलरिटी वहाँ पर नहीं आएगी लेकिन एक्जामपल की तौर पर एक और दिया गया है that is your कटाबवा river in the carolinas which does not flow from a lake has very little water during the dry season अब यह जो है यह इस तरीकी की river है जो किसी lake से flow नहीं करती तो इसमें dry season में जो है पानी बहुत कम है क्योंकि एक तरीकी साब कह सकते है फिर यह rain fed होगी यानि कि इसमें जब बारिश होती है तब पानी होगा और जब dry season है तो इसमें पान है तो ठीक है बिजली पैदा हो जाएगी जिससे में पानी नहीं है उसमें क्या करेंगे तो इसकी वज़े से फिर प्रॉब्लम यह है कि इसके ओपर rely करके industries वगरा setup नहीं की जा सकती तो यही चीज़ यहां पर लिखी गई है कि cotton mills have been forced to close down during the period of drought due to insufficient water supplies to run the mills ठीक है क्योंकि water supplies थी नहीं तो उससे क्या हुआ कि पानी वैसे भी नहीं था और दूसरी चीज़ यह है कि electricity प्रेडियूस नहीं हो पा रही थी तो इसको फिर बंद कर दिया गया तो इस तरी की चीज़े जो है वो और जगे को भी देखने में मिलती है तो वही बात है जहां पर पानी की regular supply है वहाँ पर इस तरी की डैम सो करा काफी ज़्यादा successful है और जहां पर नहीं है जहां पर irregular water supply है या पानी जो है वो rain fed है जो rain fed rivers है या rain fed lakes है तो वहाँ पर फिरिस्तेगी की problem जो है वो आएंगी इसके बाद हम बात कर लेते है agricultural purpose अगर हम इसको overall बात करें in the term of geological time period to lake heart कैसे है लेक temporary है अब temporary क्यों है मैं आपको बता है कि क्या होगा उनके ओपर siltation होगा यानि कि नदिया वगरा जो भी silt लेके आ रही है वो उनके ओपर जमा होगा sedimentation होगा तो उनका जो bed है वो पूरा का पूरा क्या होगा भर जाएगा ठीक और किससे भरेगा जो fertile alubium है उससे तो इससे क्या होगा कि अब alubium fertile है obviously बात है तो वो बनाएंगे क्या they make excellent agricultural land like the fertile whale of pickering in Yorkshire or the rich red river valley of Canada which was in fact the former site of lake agasage इस तरीके के वहाँ पर कोई lake हुआ करता था और आज की date में क्या है कि वहाँ पर fertile land वगला जो है वो बन चुकी है ठीक इसके बाद modern multipurpose dams besides generating hydroelectric power supply also supply water for irrigation ठीक है अब जो यह हम बात कर रहे था है hydroelectric power supply के लिए जो dam बनाया जाता है hydroelectric power plant तो उसमें पानी एक टो dam के लिए तो ही है मतलब बिजली तो पैदा करे गई वो और सांच सांच जो है उसका पानी irrigation purpose के लिए भी यूज के जाता है जैसी कि example के तौर पे दिया गया है हीरा कुन डैम को इसने मध्य प्रदेश लिखा हुआ है क्या हीरा कुन डैम मध्य प्रदेश में है क्या इस बुक में सही लिखा गया है या नहीं लिखा गया है ठीक है या आप मुझे जरूर बताएं कि क्योंकि चीजें हम लोग पहले से डिसकस करते चल रहे है हला कि इस बुक का कॉर्स अलग चल रहा है लेकिन आप लोग इन सियारिटी भी जरूर पढ़े है पहले तो आप लोग को चीजें जो है वो बिलकुल क्लियर है और आप लोग इस इस्तिती में है कि आप मुझे इस सवाल का जवाब बता सकते हैं ठीक है चलिए आगे देखत है कि बाड़ नहीं आएगी और उसमें पानी की कमी भी नहीं होगी क्यों कि जिस समय हेवी रें हो रही है तो उस समय क्या करेगा वह लेक जो है वह अईकसेस वीटर को एब Literary Half को release कर देगा ताकि river का जो steady flow है वो maintain रही यानि कि river में पानी की कमी ना आए because lake retain part of the sediment load rivers leaving lakes have clearer water एक और फायदा है कि अगर रस्ते में किस तरह के lake पड़ता है तो उसमें क्या है कि जो sediment river लेके आ रही है थोड़ा बहुत वो sediment जो है lake में भी settle down हो जाएगा तो उससे पोयांग एंड तुंटिंग ओन दा यांगजे क्यांग दा तोनले सैप ओन ट्रिब्यूटरी अफ दे मिकॉंग दा लेक कॉंस्टेंस ओन दी अपर राइन ठीक है ये example दिये गए हैं जहां पर इस तरह के phenomena's देखने को मिलते हैं और जहां पर इस तरह के lakes available नहीं है और flood की समस्या बहुत जादा आती है तो वहाँ पर artificial reservoirs जो है वो बनाए गए है जैसे कि दा हुवर डैम ऑन दा रिवर कोलरेडो एंड भाक्ना नंगल डैम ऑन दा सतलजिन इंडिया ठीक चलिए इसके बाद आगे देख लेते हैं moderation of climate यह moderation of climate वैसे मुझे समझाने की जरुवत आप लोग को नहीं है तो कि पहले हम लोग यह चीज है बात कर चुके और यह चीज हम बहुत अच्छे से समझते भी है कि जहाँ पर भी पानी होता है वहाँ पर climate extreme नहीं होता ठीक है जिसके example के तौर पर अगर हम coastal region की बात कर लें अगर इंडिया की ही बात कर लें तो इंडिया में एक place आप ले लिजे डैली और दूसी place आप ले लिजे मुमबई ठीक है मुमबई आपको पता है कि समुदर के पास है तो वहाँ पर temperature आप देखेंगे कि जो diurnal temperature है वो भी बहुत ज़ादा फरक नहीं पड़ता और जो annual temperature है उसमें भी बहुत ज़ादा फरक नहीं पड़ता and cooled more slowly than the land by night ठीक है exercise and appreciable effect in moderating the climate of a region in the same way as ocean effects the adjoining land masses वही है जिस तरीके से oceans effect डालते है उसी तरीके से ये भी लेक्स डालते है बट शर्त ये है कि लेक्स जो है वो थोड़ा सा बड़े होने चाहिए या फिर डीप होने चाहिए यानि कि आप कहेंगे कि उन लेक्स में पानी ज क्या करेगा वो air को जो आसपास की जो air है उसको गर्मियों में ठंडा कर देगा by absorbing part of the heat और सर्दियों में वो उसको गरम कर देगा by releasing the heat ठीक है जैसे example के तौर पे दिया गया है the eastern shores of Lake Erie, Ontario and Huron have a much milder winter than those of the west ठीक यानि कि west side में जो इसके जगे है वहाँ पर सर्दिया काफी ज होते हैं कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा सर्दी नहीं पड़ती, because of the oncoming breezes are warm and early frosts are mini-wise, ठीक है, this part of the lake peninsula is therefore important for grapes and fruit farming, इसके पाद लार्ज लेक्स like Lake Michigan and the Caspian Sea also exert a slight influence on the cloudiness and precipitation of the region, ठीक है, cloudiness और प्रेसिपिटेशन पर भी कैसे असर पड़ेगा कि अगर माली जो कोई ऐसा region है जह ज़्यादा होगा और evaporation ज़्यादा होगा तो जो ऊपर की तरफ को जो wind जाएगी उसमें ज़्यादा पानी होगा तो ऊपर जाकर जागे उसका temperature कम होगा तो वहाँ पर precipitation ज़्यादा होगा, ठीक है, their large expense of water acts almost like part of the ocean and helps to precipitate atmospheric moisture into the rain, ठीक है, the levered side of the lake Michigan records a little more precipitation than the windward side, though the actual amount is often not easily noticeable, ठीक है, यानि कि ज़्यादा अंतर नहीं है, थोड़ा सा windward side में बारिश कम होगा है, लीवर्ट side में ज़्यादा है, और वो क्यों है, वो इसलिए दी गए है, क्योंकि यहाँ पर जो है इस तरीके के, जो water body से उनका effect है, small lakes have practically no effect at all on either temperature or rainfall, तो यही मैं आपको पहले बता रह होगे, तो उन पर फिर इन चीजों का इस तरीका कोई फरक नहीं पड़ेगा, ठीक, इसके बाद, lakes जो है, they also act as a source of food, कैसे, many large lakes have important supplies of protein food in the form of fresh water fish, ठीक है, fresh water fish वगरा, वहाँ से मिल जाती है, जैसे कि sturgeon is commercially caught in the Caspian Sea, salmon and sea trout in the Great Lakes, and the thornless app in Cambodia, fishing is a leading occupation, ठीक है, तो fishing वगरा करके, जो amateur fishermen होते हैं, have found fishing in lakes and rivers are most rewarding past time, amateur fishermen मतलब जो शौक से, आप देखते हैं कि कुछ लोग शौक से जाके, या कुछ लोग जो मचवारे नहीं है, जो professional fishermen नहीं है, वो लोग जाके इस तरीके के जो past time वगरा है, मतलब अपना time pass करने के लिए आपके हैं कि recreation activity के लिए भी fishing करते हैं In many countries, artificial lakes have been created for inland fish breeding, this is particularly important in China and Japan, ठीक है, तो artificial lakes वगरा भी बनाये जाते हैं, वहाँ पर भी इस तरीके की fish breeding वगरा जो है वो की जाती है, इसके बाद हम बात कर लेते हैं, source of minerals, यानि कि lakes से हमें कुछ minerals भी मिलते हैं, salt lake provide valuable rock salt, ठीक है, जैसे कि dead sea के कर हम बात करें, तो हमने बात क की थी कल कितना जादा वो saline है, ठीक है, तो उसकी high salinity के वएसे उसके पानी को evaporate किया जाता है, और उससे क्या वालाया जाता है, common salt, which is most indispensable for human well-being, हमाँ पता है कि नमक की जर्मत तो सभी लोगं को है, तो वहाँ से नमक हमें मिल जाता है, जो मुआवे desert है, वहाँ से हम लोग क्या निकाल सकते है, बुरेक्स, ठीक है, वहाँ से बुरेक्स निकलता है, gypsum is mined in Cheshire and the Stesford, a small distance from Berlin, is so rich in potassium and other chemical deposits, that they have given rise to a wider range of chemical industries, यानि कि इन जगहों से जो है, इतना जादा chemical निकलता है, कि chemical industries वहाँ पर setup की जा चुकी है, in both these areas, the salts are obtained from deposits formed in a earlier geological period, यानि कि पहले के समय में क को इस तरह का deposit वगरा बना है, earlier geological time में और वहाँ से अब इस तरह की salt वगरा जो है, वो मिल रहे है, इसके बाद tourist attraction या health resorts के case में भी जो है, इसको use किया जाता है, some of the world's best frequented holiday and health resorts are located on lake sites, जैसे की, Lake Geneva, Lake Lucan, Lake Lugano, Lake Como, Lake Placid, Lake Wanner, Lake Wetter, the English Lake District and the Typing Lakes and the glacier formed lakes of the Alps, have made the tourist industry a national occupation of the Swiss, ठीक है, तो इस तरह के lakes के आसपास, जो है, tourist places रहती है, ठीक है, health resorts वगरा रहते हैं, जैसे की, आपने देखा होगा कुछ, है, और काफी जादा tourist को ये साल भर attract करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर इसी के साथ ये chapter जो है complete होता है, काफी आसान chapter था है, जिसमें कुछ था नहीं, अब हमारे सिर्फ और सिर्फ इस part के, जो इस book का part one है, उसको हम लोग 3 chapter हमारे बचे हुए हैं, 10th, 11th and 12th, उसको हम लोग बहुत जल complete कर लेंगे, लेकिन हो सकता है कि हम लोग part second जो इस book का है, उसको अभी immediately start ना करें, ठीक है, क्योंकि from the past quite a long time, इस book का या जो series ये चल रही है, इसमें बहुत जादा overwhelming response आप लोगों का हमें नहीं मिल रहा है, हलाकि ये book जो है आप लोगों की ही भारी demand पर जो है start की गई थी, लेकिन I am very sorry to say कि हो सकता है कि हम इस course को part one से आगे फिलाल ना बढ़ा है, ठीक है, अगर आप लोगों की demand अच्छी होगी, तो it may be resumed anytime, बट अभी के लिए फिलाल, मतब जो हम continuous flow हमारा चल रहा है कि हम लगातार आपको 6 दिन इस book को cover कर रहे हैं, तो हो सकता है कि part one के बाद हम थोड़ा से इसमें break आप लोगों को जरूर दें, क्योंकि I don't know, जब आप लोगों के demand पर इस book को start किया गया था, तो we were very much hopeful कि it will give good results, both for you and both for us, but unexpectedly ऐसा हुआ नहीं, ठीक है, और I don't know कि आप लोगों को ने जादा I think कि पसंद नहीं की, आप लोगों को चीज़ आप लोगों किसी ने कोई feedback भी ऐसा share नहीं किया, बट हो सकता है कि इसको अभी हम फिलाल आगे ना बढ़ाएं, ठीक है, अगर आप लोगों के demand होगी तो फिर उसको देखके, फिर as and when, जो भी situations बनेंगे, उसको लेके ही फिर आगे का decision लिया जाएगा, ठीक है, चलिए, फ पहला पार्ट है, बारा चेप्टर तक का उसको तो cover कर देंगे, ठीक है, चलिए, तो content related अगर आपको कोई भी doubt है, तो आप हमारा telegram का जो group है, that is local.js, UPSC discussion forum, इसको join करके आप वहाँ पर अपने doubts पूछ सकते है, इसका link नीचर description box में दिया हुआ है, या फिर आप इसको telegram म और भी website पर available है, वहाँ पर आपको सारे के सारे videos मिल रहे है, साथ ही chapter wise, notes और quizzes भी जो है, वो बहुत जल्द update कर दिये जाएंगे, इसका link पे नीचर description box में आपको मिल जाएगा, अगर आप course purchase करने संबंदी कोई technical को री face करते हैं, तो आप हमसे WhatsApp के through इस number पर contact कर सकते हैं, that is 9498086380, बाकी अगर आप हमसे कोई और बात शेयर करना चाहें, कुछ भी पूछना चाहें, या कुछ बताना चाहें, तो उसके लिए आप हमें इस email ID के through contact कर सकते हैं, that is support at the local.co, बाकी हमसे जादे जुड़ने के लिए आप हमें Facebook पर, Instagram पर, LinkedIn पर, और Twitter पर भी follow कर सकते हैं, Thanks for watching, till the end, आप हमारे other courses को in playlists के through access कर सकते हैं, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है, तो like जरूर करें, इसे जादा से जादा शेयर करें, अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जल्दी से कर लीजे, और bell icon प्रेस करना बिलकुल बुलिएगा, ताकि आपको हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकें, अपने कमेंट्स करके हमें जरूर बताइएगा कि आपको यह वीडियो कैसा लगा,